कामयाब होने के लिए अकेले ही आगे बढ़ना पड़ता है। लोग तो पीछे तब आते हैं जब हम कामयाब होने लगते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है तीस सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। दोस्तों यदि आपको करेन्ट अफेयर्स का Complete Pdf notes चाहिए तो आप हमारे पाँच सवालों के जवाब देकर ये नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। और वो मैं आपसे पाँच क्वेश्चन इस वीडियो में कभी भी पूछ सकता हूँ, तो उस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना होगा। और यदि आप इस कंटेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और इससे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, उनको भी इन्वाइट कर दीजिए इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो लाइक और शेयर जरूर करिए, साथ ही इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो में मैं कभी आपसे सवाल पूछ सकता हूँ। चलिए, इसके अलावा मैं Unacademy पर भी पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy के लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देश का पहला मकई महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? दोस्तों देश का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया जा रहा है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में देश का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया जा रहा है। त्यौहार एक तरह का अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम है और मध्य प्रदेश भारत के सबसे बड़े मकई उत्पादक राज्यों में से एक है। छिंदवाड़ा सर्वाधिक मक्का उत्पादित जिला है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है एमपी की, मध्य प्रदेश की, तो आपको बता दें कि एमपी की राजधानी है भोपाल, गवर्नर है वर्तमान में आनंदीबेन पटेल और सीएम है शिवराज सिंह चौहान। एमपी का गठन कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, 1956 में। ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में गठन हुआ था एक नवंबर को। और विधानसभा की सीट है यहाँ पे एमपी में 231 और राज्यसभा की सीट है 11 और लोकसभा की सीट है 29। भारत का सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक उत्पादित राज्य कौन सा उत्पादक? तो वो है एमपी, मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश को नदियों का मायका कहते हैं, साथ ही साथ भारत का हृदय स्थली, हृदय प्रदेश भी कहते हैं मध्य प्रदेश को। और विश्व प्रसिद्ध जो खजुराहो के मंदिर स्थित है वो मध्य प्रदेश में खजुराहो के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ठीक है, और खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? चंदेल वंश के शासकों ने करवाया था। तो ये फैक्ट आपको याद रखने बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देश का पहला मकई महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? छिंदवाड़ा के, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, चीन के लिए भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो चीन के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है विक्रम मिस्री को, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि भारत सरकार ने विक्रम मिस्री को चीन गणराज्य के लिए भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। और आपको बता दें कि वर्तमान में जो विक्रम मिस्री हैं म्यांमार के लिए भारत के राजदूत हैं। इसके अलावा मिस्री गौतम बम्बा वाले की जगह लेंगे। विक्रम, विक्रम मिस्री जो गौतम बम्बा वाले की जगह लेंगे, जो अब तक चीन के भारत के राजदूत हैं। ठीक, चीन के लिए भारत के राजदूत हैं। और जो विक्रम मिस्री हैं भारतीय विदेश सेवा के उन्नीस सौ नवासी बैच के राजनयिक हैं। ठीक है, आइए ऑफिसर हैं।
और यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें राजदूत और उच्चायुक्त में अंतर, तो आपको पता होना चाहिए, आपने कई बार सुना होगा राजदूत और उच्चायुक्त, आखिर इसमें अंतर क्या आपको पता होना चाहिए, यानी हाई कमिश्नर और एम्बेसडर में। तो बता दें कि जो राष्ट्रमंडल के सदस्य देशों के प्रतिनिधि एक दूसरे के यहाँ पर उच्चायुक्त के नाम से जाने जाते हैं। आपको बता दें कि जैसे पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया में भारत के सरकार के जो प्रतिनिधि को उच्चायुक्त कहा जाता है, राष्ट्रमंडल के सदस्य देश वे देश हैं जो कभी न कभी ब्रिटेन के अधीन रहे हैं और राष्ट्रमंडल देशों में भारत के प्रतिनिधि उच्चायुक्त कहलाते हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रमंडल देशों में भारतीय विदेश सेवक के कार्यालय को उच्चायोग कहा जाता है। बात करें अगर राजदूत की यानी एम्बेसडर की, तो राष्ट्रमंडल देशों के अलावा जो भी देश हैं वहाँ पर भारत सरकार के प्रतिनिधि को राजदूत कहा जाता है। जैसे अमेरिका और जापान में भारत सरकार के प्रतिनिधि को राजदूत कहा जाता है और इन देशों में स्थित जो भारतीय विदेश मंत्रालय के कार्यालय को दूतावास कहा जाता है। राजदूत भी भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी होते हैं। ठीक है, तो आपको ये फैक्ट अंतर जो है समझ में आ गया होगा हाई कमिश्नर और एम्बेसडर में। ठीक है, तो चीन के लिए भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? विक्रम मिस्री को। और चीन की बात करें तो राजधानी है बीजिंग और यहाँ के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। ठीक, अगला क्वेश्चन है, एशिया कप 2018 में किस खिलाड़ी को मैन ऑफ द सीरीज मिला है? उसका करेक्ट आंसर है option B Shikhar Dhawan. Dubai में खेले गए फाइनल मैच में बांग्लादेश को तीन विकेट से हराकर भारतीय टीम ने सातवीं बार एशिया कप जीता है। आपको बता दें कि 117 गेंदों पर 121 रन बनाने वाले लिटन दास को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया है। तो ये भी आपको याद रखना, मैन ऑफ द मैच मिले लिटन दास को, बांग्लादेश के प्लेयर हैं, इन्होंने 117 गेंद पर 121 रन की पारी खेली थी। और मैन ऑफ द सीरीज मिले शिखर धवन को, इन्होंने टोटल 342 रन, ठीक है, 342 रन बनाए थे। इसके अलावा अगर बात करें प्रतिभागी कौन-कौन से थे इस एशिया कप में, तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका और हांगकांग। एशिया कप की शुरुआत कब से हुई थी? पहला टूर्नामेंट हुआ था इसका 1984 में, कहाँ पर? यूएई में, यानी संयुक्त अरब अमीरात में ही हुआ था। ठीक है, तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आई एन एस भारतीय समाचार पत्र सोसाइटी के अध्यक्ष रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है जयंत मेमन मैथ्यू को। देखिए, जयंत मेमन मैथ्यू प्रतिष्ठित भारतीय समाचार पत्र सोसाइटी के अध्यक्ष रूप में चुने गए हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह हिमालयी राज्यों के सीएम का सम्मेलन अक्टूबर 2018 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है शिमला में। ठीक है, आपको बता दें कि बारह भारतीय हिमालयी राज्यों के मुख्यमंत्री और संसद सदस्यों का एक सम्मेलन पाँच अक्टूबर 2018 को आयोजित किया जाएगा। और बैठक का जो विषय है कृषि के माध्यम से हिमालयी लोगों की अगली पीढ़ी का कल्याण है। और हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने इंटीग्रेटेड माउंटेन इनिशिएटिव के साथ भागीदारी में सम्मेलन का आयोजन कर रही है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला और गवर्नर है आचार्य देवव्रत, सीएम है जयराम ठाकुर। ठीक है, अब देख लेते हैं वो पाँच क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2018 का महिला एकल खिताब विजेता कौन है? अगला क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2018 के पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? थर्ड नंबर क्वेश्चन है, तीसरा हिंद महासागर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था? फोर्थ क्वेश्चन है, किस देश में दुनिया का सबसे बड़ा चालू खाता अधिशेष है? और लास्ट क्वेश्चन है, मेघालय के वर्तमान राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है? इन पांच सवालों के आपको सबसे यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है, किसी को कॉपी नहीं करना है, ठीक है। और आपको मिल जाएगा करेन्ट अफेयर्स कंप्लीट नोट्स। उसके लिए आपको इस विनर जो जितने भी विनर है दोस्तों, Instagram पे मैं अनाउंस करूंगा, तो आप Instagram पे हमें फॉलो कर लीजिए। Online Study Point सर्च करिए अपने Instagram से और हम वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। वहीं पे मैं आपको इवनिंग में आज Instagram पे विनर्स जो है तो आपको अनाउंस करूँगा। तो जब फटाफट लिखिए कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनिसेफ का विशेष प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में यूनिसेफ का विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है वेंकटेशन रंगाचार्य को, ठीक है। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र बाल कोष ने रवि वेंकटेश को युवा व्यक्तियों का विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बात करें यूनिसेफ की, यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? U N I C E F। तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा? United Nation International Children Emergency Fund, ठीक है। यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को, 11 दिसंबर 1946 में। इसके जो वर्तमान निदेशक हैं वो है टोरे हैटम। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ आज किस देश के राष्ट्र प्रमुख को संयुक्त रूप से चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड से सम्मानित किया गया था? करेक्ट आंसर था ऑप्शन बी इमैनुअल मैक्रो, कि फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर था बी। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है, बीएसएफ के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दे रखे, प्लीज़ कमेंट जरूर करिए। साथ ही साथ वो जो नोट्स के मैंने नोट्स के लिए जो क्वेश्चन पूछे हैं Pdf notes के लिए, तो उसका भी आंसर आपको पांचों का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है, बिल्कुल यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, उनको भी इन्वाइट करें इस कंटेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियोज़ मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।